अभिनेता सल्मान खान और आयू शर्मा ने गुरुवार को अपनी आगामी फिल्म अंतिम दा फाइनल टुथ से अपना पहला गाना विगनहरता साचा किया है वीडियो में हमें सल्मान खान और आयू शर्मा के बीच हाई एक्शन सीन्स की जलक देखने को मिल रही है इस गानी की खास बात यहाँ है कि इसमें वरुनधवन भी नज़र आ रहे हैं फिल्हाल इस फिल्म में वो गेस्ट के तौर पर नज़र आएंगे या कोई किरदार निभाते दिखेंगे यह तो समय ही बताएगा सोशल मीडिया पर वीडियो को शेयर करते हुए सल्मान ने लिखा अंतिम की शुरुवात बपा के आशिरवात के साथ फिल्म निर्माता महेश माजरेकर ने अभिनेता आयूश शर्मा की प्रशंचा की है आयूश ने अपनी आगामी फिल्म अंतिम दा फाइनल चुरुथ के गीत विगन हर्ता के लिए घायल और फैक्चर हतेली के साथ शूटिंग की है इस साल जन्वरी में आयूश ने शूटिंग के दौरान फिल्म के सेट पर चोटिल होने की जानकारी दी आयूश के बारे में बात करते हुए माजरेकर ने कहा एक चीज जो मुझे आयूश की सबसे ज़्यादा पसंद थी वह थी उसके काम करने का जुनूल वह किरदार के लिए इतना समर्पित था वह राहूलिया बन गया गाने की शूटिंग के दौरान एक दिन मुझे जल्दी जाना था और केवल कुछ छोटे एक्शन सीक्वेंस बचे थे इसलिए मैं घर जल्दी चला गया फिल्म निर्माता ने आगे कहा अगले दिन सुबह सबसे पहले मुझे पता चला एक्शन सीन में गल्ती से एक क्लोज अप शॉट के दौरान उसकी उंगलिया तूट गई चूकि हमारे पास बहुत सारे दृश्य या शॉट लंबित थे इसलिए मैं थोड़ा चिंतित था लेकिन मैं चकित था जब उस तूटे हाथ से उसने शूटिंग खत्म कर दी वहाँ भयानक दर्द में रहा होगा लेकिन किसी भी तरह वहाँ शूटिंग पूरी करने में काम्याब हो गया माजरेकर को पता था कि बॉलिवर्ट सुपरस्टार सलमान खार बहनुई आयूश दर्द में है उन्होंने कहा मैं उन्हें अपनी कलाई बाते व्यायाम करते और हर शॉट को महनत से करते हुए देखा है जब आपका हाथ फ्रेक्चर हो जाता है तो यहाँ एक जगजोर देन वाला एहसास होता है लेकिन वहाँ भूमिका में डूब गया था। यहाँ पहली बार है जब सलमान और आयूश शयार करते नजर आएंगे। सल्मान खान फिल्म्स द्वारा प्रस्तुत अंतिम, सल्मान खान द्वारा निर्मित और महेश माजरेकर द्वारा निर्देशित है INS रिपोर्ट